नमस्कार, Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, खुशहाल रहें। मित्रों, जीवन में तरह तरह की संकट, परेशानियाँ आती रहती है, लेकिन इससे कभी भी घबराना नहीं चाहिए। यह जीवन सुख और दुख का है, कभी सुख तो कभी दुख। यह दोनों को खुशी खुशी से झेलना चाहिए। जब हम सुख में नहीं घबराए तो दुख में क्यों घबराना। कर्म को नहीं छोड़ना चाहिए, कर्म करते रहिए। किसी न किसी दिन मजबूर होकर ऊपर वाले को देना ही पड़ेगा। तो मित्रों, आज हम इस वीडियो में पर्स कभी खाली न रहे, यह टोटका उपाय है। लेकिन मित्रों, कभी-कभी ऐसा होता है कि पर्स खाली हो जाते हैं, तो इसका कारण क्या है, सबसे पहले आप ये जानें। तो मित्रों, पैसा आते हैं, आप अपने जेब में या पर्स में रखते हैं, लेकिन वह टिकते नहीं, रुकते नहीं। इधर से आया उधर चला गया, पर्स आपका खाली, जेब आपका खाली। तो मित्रों, इस बात को आप ध्यान से सुनें। अगर आप पर्स रख रहे हैं तो पर्स को, जब यह पर्स आपका फटा पुराना हो जाए तो इसे तत्काल बदल लें, फिर नया खरीद कर रखें और अपने पर्स में किसी भी देवता देवी का फोटो या चित्र न रखें। और इसके अलावा अन्य प्रकार के अश्लील या और किसी प्रकार के फोटो या तस्वीर न रखें, भूल कर भी न रखें। अगर ऐसा आप करते हैं, तरह तरह की चित्र फोटो रखते हैं, देवता देवी या अश्लील भी या किसी प्रकार का, तो आपके पर्स में कभी पैसे नहीं रुकेंगे मित्रों। तो इससे सावधान रहें, किसी प्रकार की फोटो तस्वीर न रखें, फिर देखें आपके पर्स कभी खाली नहीं रहेगा।
तो मित्रों, यह रही पैसे आते हैं, पर्स में आप रखते हैं, लेकिन टिकते नहीं, इसका कारण यही है। तो आप इसे भूल कर भी न रखें। अब रही सवाल कि अपना पर्स या जेब कभी खाली न रहे, हमेशा पर्स भरा रहे। तो मित्रों, इसके लिए आपको एक नया पर्स लेना होगा। तो मित्रों, ये पर्स कब लेना है? तो मित्रों, किसी भी गुरुवार के दिन एक नया पर्स खरीद कर लाएँ और उसी दिन पाँच हरी इलायची जिसमें दाना भरपूर हो। अब जो है आप दूसरे गुरुवार को के दिन, दूसरे गुरुवार के दिन अपने पूजा घर में, पूजा स्थल पर उस पर्स को रख दें और पाँच हरी इलायची छोटी वाली उसको भी रख दें पर्स के पास में और थोड़ा सा लाल रंग का सिंदूर या लाल रंग की रोली को उस इलायची में लगा दें मित्रों। अब हम चलें आपको पर्स और इलायची दिखा दूँ। तो मित्रों देखिए, ऐसा एक गुरुवार को आप पर्स किन लीजिए नया वाली, और उसी दिन ये जो है आप पाँच हरी इलायची जो कि एकदम दाना हो, मरा हुआ नहीं चाहिए मित्रों। तो मित्रों, किसी भी एक गुरुवार को नया पर्स ले लें और उसी दिन पाँच हरी इलायची जो दाना से भरा हुआ हो और अपने घर के पूजा स्थल पर दोनों को रखकर धूप दीप जलाएँ और जलाने के बाद श्रद्धा से पूजा करें पर्स का और इलायची का। और पूजा करते समय अपने इष्ट देव का अच्छी तरह से ध्यान करें।
और यह पूजा आपको गुरुवार के दिन करना होगा और वो पर्स और इलायची को वहीं आप छोड़ दें। अब दूसरे दिन, शुक्रवार के दिन, पर्स को उठा लें और इलायची को उठा लें और पाँचों इलायची को अपने पर्स के अंदर रख दें। अब उसमें आप रुपया पैसा रखें। आपके पर्स कभी खाली नहीं रहेंगे और हमेशा पर्स पैसों से भरा रहेगा। उस रुपयों पैसे का आपको बरकत मिलेगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखें मित्रों, मैंने पहले बता चुका हूँ, अब इस पर्स में किसी भी प्रकार का देवता देवी का फोटो न रखें और अन्य किसी भी प्रकार का फोटो न रखें। मित्रों, जब यह पर्स पुराना हो जाए, फटने हो, फटने योग्य हो जाए, तो फटने से पहले, पुराना होने से पहले बदल दें और इसी प्रकार और इधी, इसी विधि विधान से पर्स को खरीद कर पूजा पाठ करके इसे सिद्ध करके फिर अपने काम में लावें। और मित्रों, एक बात का ध्यान रहे, किसी एक गुरुवार को खरीद कर पर्स को घर में रख लें, फिर दूसरे गुरुवार के दिन इसको सिद्ध करके शुक्रवार को अपने जेब में रख लें। मित्रों, बिल्कुल जैसे मैंने कहा हूँ कि पर्स कभी खाली नहीं रहेगा, तो इस विधि विधान से जब तक वह पर्स आप अपने जेब में रखेंगे तब तक पैसे भरे रहेंगे, कभी खाली नहीं रहेगा। तो मित्रों, इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।